डॉक्टर रिशिकेश मेना लिखते हैं आरक्षन की वज़े से ही देश बरबाद हुआ है यदि आप मानते हैं कि आरक्षन की वज़े से ही देश बरबाद हुआ है तो फिर ये पोस्ट सिर्फ आपके लिए ही है जरूर पढ़े लशकर भी तुम्हारा है, सरदार भी तुम्हारा है तुम जूट को सच लिख दो, अख़बार भी तुम्हारा है तुम जो कहो वो सच, हम जो कहें वो जूट मुल्क में नफरत का ऐसा तुफान मचा डाला है कुछ बुद्धिमान बोलते हैं कि आरक्षण ने देश को बर्बाद कर दिया है अब आप बताईए कि देश आजाद होने के बाद 14 वेक्ती देश के राश्टरपती बने उनमें से कितने आरक्षण वाले बने 15 प्रिधान मंत्री बने उनमें से कितने आरक्षन वाले बने देश के जो बड़े घोटाले हुए उनमें कितने दलित घोटाले बाज है बताएं जरा अब बताईए भारत देश में कितने दलित लोग ऐसे बड़े कार्पुरेट घरानों के व्यवसाई है जो देश की अर्थ विवस्था को प्रभावित कर सकते है अब आब बताईए देश को बरबाद कौन कर रहा है अगर संभावित ब्लैक मनी वालों की लिस्ट देखे तो कोई आरक्षन वाला नजर नहीं आता तो फिर देश को बरबाद कौन कर रहा है जितने लोग बैंकों का रुप्या हजम करके बैठे हैं या भग गए उनमें कितने आरक्षन वाले हैं? शायद कोई नहीं तो फिर देश को बरबाद कौन कर रहा है? बड़े बड़े ठेकेदार जो सरकारी ठेके लेते है रोड बनाते है, सरकारी बिल्डिंग्स बनाते है उन में कितने आरक्षन वाले है तो जब आप मिलेगा एक या दो प्रतिशत तो फिर इस देश को बरबाद आरक्षन कर रहा है या फिर मेरिट वाले जब ब्लेक मनी लिस्ट में एक भी नाम रिजर्व केटिगरी के लोगों का नहीं है सारे नाम जेनरल के है फिर भी कुछ बेवकुफ कहते हैं कि देश को रिजर्वेशन वाले बरबाद कर रहे हैं सच में इससे बड़ा जोक कोई और हो ही नहीं सकता बोफोर्स तोब घोटाला, कॉमनवेल्द घोटाला, आदर्श सोसाइटी घोटाला, सत्यम घोटाला, कालाधन घोटाला, स्टाम घोटाला, यूरिया घोटाला, चारा घोटाला, सुकराम टेलिकॉम घोटाला, शेर घोटाला, चीनी घोटाला, बहुत लंबी सूची है इन घोटालों की ये सभी घोटाले क्या आरक्षन प्राप्त लोगों ने किये हैं बताएंगे इसमें किसी दलित का नाम कब तक बेवकुफ बनाते रहोगे और हाँ फिर भी हम लोग अपने हुनर और काबिलियत से थोड़ा सा आरक्षन का सहारा पाकर क्या काम्याब होने लग जिनको अपनी थोथी मेरिट पे घमंड है और आरक्षन से परिशानी है वो अपने बच्चों को पाथ साल वहां पढ़ाए जहां गरीब बच्चे अभाव में रहकर पढ़ते हैं फिर देखना सारी मेरिट हवा न हो जाए तो कहना और यदि कुछ तथा कथित उच्वर्क क लोग ये कहते हैं कि वो किसी से भिद्भाव नहीं करते तो उनसे एक ही सवाल है क्या वो दलित परिवार से रोटी बेटी का रिश्टा करने को तयार है जातियां खत्म करने को तयार है अगर नहीं तो फिर मान लीजिए अभी आरक्षन खत्म नहीं होना चाहिए निवेदन एवं आग रहें समस्त S.C.S.T. समाज आपको सिर्फ 10 लोगों को ये मैसेज फारवर्ड करना है और वो 10 लोग भी दूसरे 10 लोगों को मैसेज फारवर्ड करें इस प्रकार 1 is equal to 10 persons ये 10 लोग, अन्य 10 लोगों को मैसेज करेंगे और इस प्रकार बस आपको तो एक कड़ी जोड़ी है देखते ही देखते पुरा देश जोड़ जाएगा